दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि मुख्यमंत्री kanya utthan yojana अंतर्गत ग्रेजुएशन पास पचास हजार scholarship का आवेदन फिर से कब शुरू किया जाएगा। क्योंकि जैसा कि आप सभी को पता है कि पिछली बार जो आपका आवेदन शुरू किया गया था उसमें बहुत सारे छात्राओं का नाम अपलोडेड नहीं था, जिस वजह से बहुत सारे छात्राएं आवेदन नहीं कर पाए। इसके साथ ही यहाँ पे अगर आप देखिएगा तो कहा गया था कि जिनका भी रिजल्ट तीस नौ दो हज़ार तेईस तक या फिर उससे पहले जारी हो गया है, केवल वही छात्राएं आवेदन करेंगी। और तीस नौ दो हज़ार तेईस के बाद से जिनका भी रिजल्ट जारी किया गया उन सभी का आवेदन अगले सेशन में लिया जाएगा, जिसका आवेदन अब शुरू होने वाला है। ये आवेदन कब से शुरू किया जाएगा या फिर इसके लिए क्या अपडेट है, आज के इस वीडियो में हम डिटेल के साथ बताएंगे। तो पूरी जानकारी जानने के लिए वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल पर नए आए तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, साथ में बेल बटन को दबा दीजिएगा ताकि जब भी कोई ऐसी नई अपडेट आए आपको नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों, हम आप सभी को एक नोटिस का इमेज दिखाना चाहेंगे। अगर आप देखेंगे तो हमारे स्क्रीन पे हमने एक नोटिस को ओपन करके रखा हुआ है और ये जो आपका नोटिस है बाबा भीमराव अंबेडकर यूनिवर्सिटी के द्वारा जारी किया गया है। यहाँ पर आपको कहा जा रहा है कि आवश्यक सूचना है, स्नातक पास सत्र दो हज़ार उन्नीस बाईस, बीस तेईस एवं इक्कीस चौबीस के छात्राओं के लिए kanya utthan yojana राशि के लिए Online Apply करने की प्रक्रिया लोकसभा चुनाव के खत्म होने के बाद शुरू हो पाएगी। यानी कि जिन भी छात्राओं का अभी तक आवेदन नहीं लिया गया है, जिन्होंने आवेदन नहीं किया है, उन सभी का आवेदन अब चुनाव के बाद शुरू किया जाएगा। और यहाँ पे आगे कहा जा रहा है कि वेबसाइट पर रजिस्ट्रेशन शुरू होने की प्रक्रिया के बारे में विभिन्न समाचार पत्रों के माध्यम से जानकारी दे दी जाएगी। आप लोग धैर्य बनाए रखें। यानी कि बहुत सारे छात्राएं यूनिवर्सिटी में जाके, अपने कॉलेज में जाके ये पूछ रही हैं, कंप्लेंट कर रही हैं कि सर हमारा आवेदन नहीं हुआ, हमारा नाम पोर्टल पे नहीं था, हम क्या करें, कब से हमारा आवेदन शुरू किया जाएगा। तो उन्हीं के लिए ये नोटिस जारी किया गया है। और यहाँ पे कहा जा रहा है कि आपका जो आवेदन है चुनाव के बाद शुरू किया जाएगा और उसके लिए आपको परेशान नहीं होना है, आप धैर्य बना के रखिए। अगर आपका रजिस्ट्रेशन शुरू होता है तो आप सभी को विभिन्न समाचार पत्रों के माध्यम से आपको पता चल जाएगा कि आपका आवेदन शुरू हो चुका है। और इसके नीचे आपको एक नोट दिया जा रहा है जिसमें कहा जा रहा है कि बी आर ए यूनिवर्सिटी मुजफ्फरपुर के अंतर्गत आने वाले L S college Muzaffarpur, M D D M college Muzaffarpur एवं आर एन कॉलेज हाजीपुर में पढ़ने वाले commerce stream self finance course होने के कारण छात्राओं को इस योजना का लाभ नहीं मिलता है। यानी कि ये जो तीन कॉलेज है इसमें जो भी कॉमर्स से अपना एडमिशन लिए हुए हैं, यानी कि जो कॉमर्स ऑनर्स कर रहे होंगे उन सभी को इसका लाभ नहीं दिया जाएगा, क्योंकि इन तीनों कॉलेज में जो आपका कॉमर्स स्ट्रीम का कोर्स है वो आपका सेल्फ फाइनेंस है, यानी कि आपको खुद से पैसे लगा के पढ़ना है, तो आपको यहाँ पे scholarship नहीं दिया जाएगा, ऐसा ही इस नोट में कहा जा रहा है। तो जो भी छात्रा इस कॉलेज में पढ़ती है, अगर आपने कॉमर्स स्ट्रीम से एडमिशन लिया हुआ है तो आप यहाँ पे आवेदन नहीं कर पाएंगे। फिलहाल जिनका आवेदन यहाँ पे नहीं लिया गया उन सभी को कहा जा रहा है कि आपका आवेदन चुनाव के बाद स्टार्ट किया जाएगा। तो जो लोग भी अपने आवेदन शुरू होने का इंतजार कर रही हैं, अब आप समझ गए होंगे कि आपका आवेदन कब से शुरू किया जा रहा है। आशा करते हैं कि आप ये पूरी जानकारी समझ गए होंगे। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल पर नए आए तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, साथ में बेल बटन को दबा दीजिएगा ताकि जब भी कोई ऐसी नई अपडेट आए आपको नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। मिलते हैं आपसे एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद।